नमस्कार दोस्तों, स्माइल फैमिली में आपका स्वागत है। दोस्तों, कुत्ता पालने के बेहतरीन पांच फायदे जिसे जानकर हर कोई पालना चाहे। दोस्तों, बहुत से लोगों को जानवर पालने का बहुत शौक होता है। किसी को बिल्ली तो किसी को खरगोश, तो वहीं कुछ लोगों को कुत्ता पालने का बहुत शौक होता है। आपको बता दें कि सभी पालतू जानवरों में कुत्ते को सबसे वफादार जानवर माना जाता है। कुत्ता हमारे घर की रखवाली तो करता ही है, साथ ही ये हमारे लिए शुभ चिंतक भी होता है। दोस्तों, शायद आपको ये नहीं मालूम होगा, लेकिन वैज्ञानिकों का मानना है कि कुत्तों को मुसीबतों का सबसे पहले अंदाजा लग जाता है। दोस्तों, इतना ही नहीं, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुत्ते को रत्न माना जाता है और बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति के अशुभ ग्रह को शांत करने का उपाय भी कुत्तों से जुड़ा है। तो आइए जानते हैं कुत्ता पालने के बेहतरीन पांच फायदों के बारे में। नंबर वन, कभी भी आप कुत्ता पालें तो काला ही पालें। जरूरी नहीं कि काला कुत्ता नहीं है तो उसका प्रभाव कम होगा, लेकिन काले कुत्ते का प्रभाव कुछ ज्यादा ही असरदार होता है। कहा जाता है कि जो लोग काला कुत्ता पालते हैं तो उनसे शनिदेव अति प्रसन्न रहते हैं और उनके जीवन में आ रही परेशानियां भी दूर हो जाती है। दोस्तों, नंबर टू, जो लोग अपने घर में कुत्ता पालते हैं तो उनसे दुश्मन भी थर थर कांपता है। घर में कुत्ता पालने से लड़ाई झगड़ों से राहत मिलती है और दुश्मन भी कोसों दूर रहता है। जो लोग नियमित तौर पर कुत्तों को खाना खिलाते हैं तो उनसे शनिदेव बहुत प्रसन्न रहते हैं। दोस्तों, नंबर थ्री, घर में कुत्ता पालने से कई सारी मुसीबतों से छुटकारा मिलता है। साढ़े सात या कुंडली में कोई भी दोष हो तो वो भी निश्चित ही ठीक हो जाता है, इसीलिए कुत्ता अवश्य पालें। दोस्तों, नंबर फोर, जो लोग नियमित कुत्तों को खाना खिलाते हैं तो उनसे देवी देवता बहुत प्रसन्न रहते हैं। साथ ही दुश्मन भी उस व्यक्ति का बाल बाका नहीं कर पाता। कुत्ता एक ऐसा जानवर है जिसे घर में पालने से सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। कुत्ता घर में होने से निगेटिव एनर्जी घर में प्रवेश नहीं करती, इससे परिवार हमेशा खुश रहता है। दोस्तों, नंबर फाइव, शास्त्रों में इस बात का जिक्र है कि कुत्ते को घी की रोटी खिलाने से शनि के साथ साथ राहु केतु संबंधित दोषों का भी निवारण हो जाता है। इतना ही नहीं, काल सर्प योग से पीड़ित लोगों के लिए भी ये उपाय बहुत लाभ पहुंचाता है। कुत्ता घर में पालने से पितृदोष भी दूर होता है। कुत्ते को हर रोज रोटी खिलाने से आपके सभी तरह के पाप संकट दूर हो जाते हैं। घर में किसी भी प्रकार की आकस्मिक घटना भी नहीं होती।
तो दोस्तों, आपने जाना कि कुत्ता पालने के कितने सारे फ़ायदे मिलते हैं। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें।